हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज हम आपके लिए Veg Frankie रोल की रेसिपी लेकर आए हैं जो सेम टू सेम आपको बॉम्बे स्टाइल लगेगी। लेकिन दोस्तों इसमें मैंने कुछ ट्विस्ट किए हैं जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और frankie को 10 गुना हेल्दी बनाएगी। तो चलिए फिर इस नई रेसिपी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें frankie मसाला बनाना है जो बहुत ही आसानी से घर पर बन जाता है, जिससे frankie बिल्कुल बॉम्बे स्टाइल बहुत ही चटपटी और मज़ेदार बनेगी। तो मैंने एक चम्मच आमचूर का पाउडर लिया है, आधा चम्मच भुने ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप एक चम्मच भी ले सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और वन फोर टीस्पून डालेंगे काला नमक। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है और ये आपका होममेड frankie मसाला तैयार है। इसे आप ज़्यादा बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं और इसे बिल्कुल सूखी सब्जियों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। चलिए अब हम बनाते हैं चिली पिकल। तो मैंने वन फोर्थ कप विनेगर लिया है, जिसे हम सफ़ेद सिरका कहते हैं। इसमें छः से सात हरे मिर्च को काट कर डाल देना है और साथ ही थोड़ा सा नमक डालकर इसे एक से दो घंटे के लिए छोड़ दीजिए। आप इस तरीके से ये जो चिली पिकल है महीने भर के लिए भी स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। लेकिन frankie में इस चिली का फ्लेवर बहुत ही जानदार आता है और बॉम्बे के हर Street Food में ये जो चिली पिकल है ना आपको हर व्यंजन के साथ मिलता है, जिससे खाने का स्वाद इतना बढ़ जाता है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया है तो करके देखिए, बहुत ही गज़ब का स्वाद आता है। चलिए अब हमें स्टफिंग बनानी है। तो मैंने यहाँ पर उबले आलू लिए हैं, इसे मैश कर लिया है और इसमें एक कप ग्रेटेड मैंने बीट रूट डाला है। तो आज की frankie बहुत हेल्दी होने वाली है। साथ ही डालेंगे कुछ पत्ते पुदीने के, मैंने बारीक काट कर डाले हैं। बारीक कटी हुई मैंने हरी मिर्च ली है और एक मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली है, इसे भी मैंने बिल्कुल बारीक काटा है और मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाला है। अब स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और जो हमने frankie मसाला बनाया था ना उसके दो चम्मच डाल दीजिए, जिससे ये जो रोल या टिक्की है ना बहुत ही चटपटी बनेगी और बहुत आसानी से ये बन जाती है। साथ ही एक चम्मच मैंने ड्राई मैंगो पाउडर डाला है, जिसे आमचूर पाउडर कहते हैं हम। और बाइंडिंग के लिए एक कप हमें ब्रेड क्रम डालना है और इसे मिक्स कर लेना है। दोस्तों इसके अंदर जैसे हम ब्रेड क्रम डालेंगे ना तो बीट रूट के अंदर का जितना भी मॉइस्चर है वो ब्रेड क्रम उसे सोक कर लेता है, जिससे ये जो टिक्की या जो रोल है फ्राई करने में टूटती नहीं है। लेकिन अगर आपको ये जो मिश्रण ज़्यादा सॉफ्ट लगे तो आप इसमें एक कप से थोड़ा ज़्यादा ब्रेड क्रम डाल सकते हैं या फिर चार से पाँच ब्रेड को पीस कर भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए ये हमारा मिश्रण रेडी है। चलिए इसे अब हम रोल करते हैं, इसे शेप देते हैं। तो मैं यहाँ पर frankie के लिए बड़े-बड़े रोल बना रही हूँ और टी टाइम स्नैक के लिए इसकी टिक्की भी बनाऊँगी। तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको रोल बनाना है। अगर आपको छोटे रोल बनाना हो तो भी आप बना सकते हैं।
और रोल बनाकर इसे हमें सूजी में कोट करना है। दोस्तों, आप इसे ब्रेड क्रम में भी कोट कर सकते हैं, लेकिन सूजी में कोट करने से ये काफ़ी देर तक क्रिस्पी रहता है, जिसे खाने में और भी ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो चलिए इस तरीके से कोट करके आपको सारे रोल रेडी कर लेने हैं। और ये देखिए, बहुत ही शानदार बिल्कुल रेड रोल बनकर तैयार हो चुके हैं और मैंने थोड़ी टिक्कियाँ भी बनाई हैं। इसे मैं ऐसे ही फ्राई करके सबको सर्व करूँगी। अब इसे हमें फ्राई करना है तो मैंने यहाँ पर थोड़ा ही तेल लिया है क्योंकि मैं अब इसे शैलो फ्राई करूँगी, लेकिन आप इसे थोड़े से तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, दो से तीन ड्रॉप तेल में भी, या फिर आपको अगर डीप फ्राई करना है तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं टिक्की को डीप फ्राई करके ही सर्व करूँगी। वो आप चटनी के साथ ऐसे भी खा सकते हैं और अच्छा क्रिस्प होने तक अच्छे से ये फ्राई हो जाए तभी हमें इसे निकाल लेना है। और फ्राई होने के बाद ये बहुत ही क्रिस्पी हो जाते हैं। आप देख सकते हैं जैसे मैं इसे टर्न कर रही हूँ तो इस पर कितना अच्छा कलर आ चुका है। बस ऐसे होने तक इसे फ्राई कर लीजिए और इसे निकाल लीजिए। दोस्तों, ये बहुत ही टेस्टी के साथ बहुत हेल्दी है। बच्चों को बीट खिलाने का सबसे अच्छा ऑप्शन है। तो है ना, बहुत ही हेल्दी रेसिपी। ये रोल बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। चलिए अब हम सैलेड बनाते हैं। अगर आपको सैलेड नहीं बनाना है तो सिर्फ आप पत्ता गोभी, प्याज और टमाटर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर टमाटर, प्याज, लाल, पीली, हरी शिमला मिर्च, गाजर और यहाँ पर मैंने आ, वो भी लिया है, ये लेक्टस के लीव्स हैं, बहुत हेल्दी होते हैं। और अगर आपको इतनी सारी सब्जियाँ नहीं डालने हैं तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं। अच्छे से सारी सब्जियाँ डालने के बाद मैंने इसमें नमक और नींबू का रस डाला है ताकि ये जो फ्रैंकी है वो भरपूर टेस्टी और बहुत ही हेल्दी बने। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करके हम इसे एक साइड रखेंगे। ये हमारा सैलेड भी रेडी हो चुका है। दोस्तों, ये फुल मील है, अगर आप बच्चों को देते हैं तो कंप्लीट कॉम्बो है। एक रोल खाने के बाद उन्हें भूख भी नहीं लगेगी। अब यहाँ पर हमें आटा लगाना है तो मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है दोस्तों, मैदा नहीं लिया है। हेल्दी बन रहा है तो हमें गेहूं का आटा ही लेना है। इसमें नमक डालकर अच्छे से मिक्स करना है और पानी डालकर इसका आटा लगाना है। दोस्तों, अगर आप मैदे की फ्रैंकी रोल बनाते हैं तो ठंडी होने के बाद खाने में वो बहुत ही चीवी सी हो जाती है, हार्ड हो जाती है। लेकिन गेहूं के आटे से अगर आप ये रोल बनाएंगे तो खाने में भी टेस्टी लगती है और काफ़ी देर तक वो सॉफ्ट भी रहती है। तो यहाँ पर हमें अब एक रोटी बनानी है। तो मैं आज बड़े बड़ी फ्रैंकी रोल बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर बड़ी रोटी बनाई है। ज़्यादा मोटी रोटी नहीं बनानी है, पतली बनानी है और इसे सेक लेना है। तो दोस्तों, इस आटे की रोटी को अगर आप हल्का हल्का तेल लगाकर सेकेंगे ना तो ये काफ़ी देर तक सॉफ्ट रहती है, खाने में भी बहुत मज़ेदार लगती है।
और दोस्तों, ये मेरे बच्चों की फेवरेट रेसिपी है। टिफ़िन में अक्सर वो ले जाते हैं और मेरे बच्चे तो क्या, मेरे बच्चों के दोस्तों को भी बहुत पसंद आती है ये। तो दोस्तों, आप भी घर पर बनाइएगा, आपके बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगी। और टिफ़िन में जब आप देंगे ना तो टिफ़िन पक्का आपको खाली दिखेगा और बार-बार आपसे इस रेसिपी की वो डिमांड करेंगे। तो दोस्तों, ये देखिए हमने इसे सेक लिया है, बहुत अच्छी तरीके से इस पर कलर आ चुका है और अब हमें सारी चीज़ें असेंबल करनी है। तो सबसे पहले रोटी लेना है, इसके ऊपर आपको थोड़ी सी हरी चटनी और केचप डालना है। दोस्तों, अगर आपके पास हरी चटनी बनाने का समय नहीं है तो आप इसमें केचप और वेज मेयो लगाकर अच्छे से मिक्स कीजिए। लेकिन आज हम बॉम्बे स्टाइल ये frankie बना रहे हैं तो हमने हरी चटनी और केचप लगाया है। अब ये रोल रखेंगे और इस पर ये frankie मसाला डालेंगे जो हमने घर पर बनाया है। बहुत ही चटपटा फ्लेवर आता है इसे। और अब इसके बाद हमें डालना है सैलेड। तो दोस्तों, सैलेड के पहले हम इसमें थोड़ा सा मेयो भी डालेंगे, वैसे ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और ये जो सैलेड है ना, इसकी जगह आप सिर्फ पत्ता गोभी और प्याज टमाटर भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही जो हमने चिली पिकल बनाया है वो ज़रूर डालिएगा, अमेजिंग फ्लेवर आता है। अगर बच्चे नहीं खाते हैं, उन्हें तीखा पसंद नहीं है तो इसे भी आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन बड़ों के लिए बना रहे हैं तो ज़रूर डालिएगा। और इसमें अब हम ग्रेटेड चीज़ डालेंगे। चीज़ भी ऑप्शनल में है, अगर आपको नहीं डालना है तो स्किप कर सकते हैं। और अब इसे हमें टाइटली रोल करना है और ये हमारी फ्रैंकी रोल बनकर तैयार हो चुकी है। दोस्तों, एक बार आप इसे बनाकर देखिएगा, आप पक्का बहुत पसंद करेंगे। और रेसिपी अगर आपको पसंद आए ना दोस्तों तो प्लीज़ इसे शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही यूनिक और अच्छी रेसिपी है। इसे मैंने कट कर लिया है, चलिए कट करके आपको दिखाती हूँ कि अंदर से ये कितनी टेस्टी और कितनी मज़ेदार लग रही है। रेड कलर है, कलरफुल वेजिटेबल है, साथ ही ये चीज़ है, बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है, हेल्दी है, टेस्टी है, तो बनाइएगा ज़रूर। रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिए। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।